राधे राधे बेकर्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। तो गाइस, आज मुझे ना chocolate loaded cake बनाने का ऑर्डर मिला है और पिक कस्टमर ने भेज दी थी, तो जल्दी जल्दी से वीडियो में बने रहो ताकि आपको कुछ चीज़ें सीखने को मिल सके। तो चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करती हूँ। तो कस्टमर ने जो पिक भेजी थी वो हाइटेड cake का था, तो फिर मैंने थोड़ा सोचा कि मैं हाइट में बनाऊँ या फ्लैट में बनाऊँ, फिर मैंने फ्लैट में ही स्पॉन्ज बेक कर लिया है। नॉर्मली मैं 200 ग्राम का प्रीमिक्स यूज़ करती हूँ सिक्स इंच के cake टिन में, तो उससे ओवरवेट चला जाता है। अगर आपको परफेक्ट ना लगभग साढ़े पाँच छः सौ ग्राम तक या वन पाउंड का cake चाहिए तो आप ना डेढ़ सौ ग्राम प्रीमिक्स ले लो फाइव इंच के cake टिन में, एंड क्रीम भी उतनी ही ले लो और अपने अनुसार क्रीम कम या ज़्यादा कर सकते हो, परफेक्ट आपका वन पाउंड का cake बन जाएगा। बट ऐसा है ना कि हम होम बेकर्स हैं, ऐसा लगता है कि चलो कस्टमर को थोड़ा एक्स्ट्रा देना बनता ही है तो एक्स्ट्रा दे देते हैं, कोई इशू नहीं है। वैसे भी रेगुलर कस्टमर होते हैं तो उनको अच्छा से अच्छा वेट दे सकते हैं, तभी तो ऑर्डर्स बार-बार आएंगे। तो यहाँ पे मैंने गनाश थोड़ा क्रीम में ऐड कर लिया था, इसलिए ऑफ वाइट हमारा क्रीम लग रहा है। बट ज़्यादा गनाश मैं डालती हूँ ना तो मेरा क्रीम ना थोड़ा मेल्टी मेल्टी हो जाता है, तो मैंने कम गनाश ही ऐड किया है और ऊपर से अप्लाई कर दिया। एंड थोड़ा सा chocolate भी मैंने यहाँ पे ग्रेट करके रखा था, जो मिल्क कंपाउंड है। देखो गाइस, मिल्क कंपाउंड का टेस्ट ना थोड़ा मीठा होता है एंड डार्क कंपाउंड थोड़ा ज़्यादा कड़वा लगता है। तो आपकी मर्जी है आप क्या chocolate यूज़ करते हो, दोनों से ही काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। एंड मुझे तो लगता है कि मिल्क कंपाउंड जो होता है ना, डेयरी मिल्क के टेस्ट वाला टेस्ट के जैसे लगता है, स्वाद के जैसे। तो आप ट्राई कर सकते हो। एंड ना मिल्क कंपाउंड का गार्निशिंग भी बनाओ ना तो बढ़िया सा लुक आता है उसका। लास्ट में मैं ऐड करूँगी तो मैं आपको दिखाऊँगी। इस तरीके से मैं फीलिंग कर ली हूँ, इन तीनों लेयर्स मैंने लगा दिए हैं। तो गाइस आज हुआ क्या, सुबह मैंने स्पॉन्ज बेक कर लिया था क्योंकि कल मुझे रात में ऑर्डर मिल गया था, बट ना आ, सारे दिन ना लाइट की कटौती हो गई थी और मुझे पता नहीं थी। देन ना शाम को पाँच के बाद लाइट आई तो ये बनाने के लिए मैंने शुरू कर दिया था, क्योंकि उसके बाद ना मेरे पास इतना समय नहीं था इन मुझे cake को थोड़ी देर सेट भी करना था। और देखो भर भर के मैं यहाँ पे grated chocolate in ganache add करती हूँ ताकि टेस्ट बहुत अच्छा आए। मैं हर वीडियो में ये बोलती हूँ टेस्ट में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। इन देखिए बहुत अच्छे से ना मैंने इसे क्रम कोट कर लिया है। इन पंद्रह बीस मिनट मैं इसे छोड़ दूँगी। और गाइस ये मेरे रेगुलर कस्टमर है, तो इस cake का तो ना नॉर्मली मैं कितना चार्ज करती, उनसे कितना चार्ज किया एंड वेट कितना है, मैं आपको सारी चीज़ें लास्ट में बताऊंगी। तो बढ़िया से इसे क्रम कोट करके मैं कम से कम पंद्रह से बीस मिनट फ्रिज में रख दूँगी।
इन ऑफ़ वाइट सा कलर आया है ना, बहुत प्यारा लग रहा है। मैं किसी cake में ये कलर भी ट्राई करने वाली हूँ। इसी कलर की सजावट मैं करने वाली हूँ कस्टमर की अगर रिक्वायर होती, डिमांड होती तो, क्योंकि ना बहुत ही प्यारा सा ये कलर मुझे लग रहा था। देन क्रम कोट करने के बाद में मैंने सेट भी कर लिया था। अब इसकी फाइनल आइसिंग मैं करने लगी हूँ। तो क्रीम यहाँ अप्लाई कर रही हूँ, बट ना क्रीम ना देखिए ऑफ़ वाइट है, कस्टमर ने पिक भेजी थी तो वो पूरे ना चॉकलेटी कलर की थी, बट मेरा क्रीम ना मैं कितना भी गनाश ऐड करूँ चॉकलेटी कलर नहीं बन पाता है। फिर इसलिए मैंने क्या ट्रिक लगाई, थोड़ा सा गनाश ले लिया, इन पूरे साइडों पर अप्लाई मैं कर दूँगी, तो इसकी वजह से थोड़ा डार्क कलर किनारों पे आ जाएगा। इन गाइस अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हो। और वो वीडियो ना मैं शूट करना भूल गई क्योंकि ना मैं बस ना गनाश लाने गई थी एंड <laughs> मैं ला, ला के लगा दी, फिर मुझे याद आया कैमरा तो ऑन ही नहीं है, बट ठीक है मैंने थोड़ा गनाश लगा दिया एंड बस इससे अच्छे से प्लेन कर लिया है। तो आ गया ना डार्क कलर। तो अगर आपका भी लाइट कलर आता है, डार्क कलर लाना है तो ऐसा ट्राई कर सकते हो, बट ना क्रीम में पता नहीं मुझसे इतना डार्क कलर नहीं आ पाता गाइस, बहुत ज़्यादा गनाश ऐड करना पड़ता है। तो चलो अब इसे ही अच्छे से फ्लैट कर लेना है क्योंकि ऊपर पूरा अभी चॉकलेट मैं पोर करने वाली हूँ तो ऊपर नहीं भी जाएगा तो चलेगा। तो यहाँ पे मैंने पाइपिंग बैग में चॉकलेट गनाश फिल कर लिया है। इन ये वीडियो ना मैंने कल बनाया, मतलब इस ऑर्डर मैंने कल कंप्लीट किया एंड आज ही इसकी वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो अभी ऐसा है ना, हल्की हल्की ठंड स्टार्ट हो चुकी है, मतलब चलो गर्मी से तो निजात मिली, मुझे अच्छा लग रहा है। ठंड हल्का हल्का स्टार्ट जो हो चुका है ना, तो उसकी वजह से देखो चॉकलेट क्या हो रहा है, जहाँ पे कोनों पे है ना बिल्कुल तुरंत के तुरंत वहाँ पे नोक के पास में चॉकलेट जम जा रहा है, बिल्कुल देख लो आप। मतलब थोड़ा सा ना मुझे तकलीफ़ हो रही थी, मतलब बार बार जम जा रहा था तो बार बार मैं उसे प्रेस कर रही थी एंड देखिए निकल नहीं रहा है। तो ऐसा, जबकि ना इसे मैंने जब क्रम कोट किया था तब से ये बाहर ही रखा था, रूम टेम्परेचर में आ चुका था और लिक्विड भी था, उसके बावजूद कॉर्नर में किनारों पे ये थोड़ा सा परेशानी कर रहा था, बट ठीक है इसे मैंने पूरा पोर करके बढ़िया से स्प्रेड कर दिया है। एंड गाइस बहुत ही प्यारा सा ओवरलोडेड चॉकलेट बनने वाला है। तो देखो मेरे शॉप में, मतलब पास के शॉप में मुझे जो चॉकलेट मिली वो मैंने मंगवा ली थी, एंड इसी से हम करेंगे। और बाकी जो होममेड चॉकलेट से मैंने गार्निशिंग रेडी किए हैं तो वो हम यूज़ करेंगे। तो इस प्रकार से ना समझिए कि इस chocolate लोगों का सबका अगर मैं प्राइस करूँ तो पचास से साठ रुपये मैंने एक्स्ट्रा chocolate लगा दिया था, ठीक है। तो उस हिसाब से हमें प्राइस तय करना होता है। अगर मैं और ज़्यादा अच्छे अच्छे chocolate लगाती तो उसका मैं और प्राइस ले लेती, लेकिन हाँ ये मेरे रेगुलर कस्टमर है, मेरी पहचान वाली है, तो उनसे मैंने कम लिया है। अगर किसी अदर अननाउन पर्सन को देती या और किसी को देती तो इस cake का ना मैं और भी ज़्यादा चार्ज करती गाइस, क्योंकि वेट एंड chocolate भी मैंने भर भर के डाला है तो इस अनुसार से। और यहाँ पे ना गार्निशिंग भी मैंने रेडी की है ना, तो थोड़ा सा ना chocolate मोटा मोटा मैंने यूज़ किया, बहुत पतली सी गार्निशिंग नहीं है, आप देख पा रहे होंगे। तो chocolate काफ़ी अच्छे से मैंने यूज़ किया है ताकि ना खाने में कस्टमर को मज़ा भी आए। और फेरेरो रोशर वगैरह और मतलब बहुत सारी वैरायटी मेरे गांव में नहीं मिल पाती है। शुक्र है कि मुझे किटकैट और फाइव स्टार वगैरह मिल जाता है, बस वही गनीमत है। हाँ, और यहाँ डेयरी मिल्क वगैरह मिल जाता है, बट मुझे लगता है कि मैं मैं छोटू स्मॉल वाले जो डेयरी मिल्क बना लेती हूँ ना घर में, वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं मुझे, तो मैंने डेयरी मिल्क नहीं मंगाया। देखिए ये वाले जो मेरे पास मोल्ड है उससे मैंने मंगाया है, बनाया है सॉरी। इन ये ना सारे मिल्क chocolate के हैं जो मैंने गार्निशिंग ऐड किए हैं ना, देख रहे होंगे आप, मिल्क chocolate का पूरा कलर आया है, कुछ मिल्क chocolate का एंड कुछ डार्क कंपाउंड का मैंने गार्निशिंग घर में chocolate रेडी कर लिया था। तो अब इसी chocolate को ही मैं पूरा अरेंज करते जा रही हूँ। तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। इन कस्टमर ने जो पिक भेजी थी ना उससे मेल खाता हुआ है, हाफ chocolate लोड था। अगर कस्टमर की रिक्वायर्ड होती फुल chocolate लोडेड तो फिर मैं और ज़्यादा मंगवा लेती, इसी इसी को दो तीन दो तीन करके मंगवा लेती, बट ना देखो अच्छे से लोड हो गया। और मुझे ना बहुत ही प्यारा इसका डेकोरेशन लग रहा था गाइस, बहुत ही प्यारा लग रहा था। इन थोड़ा सा मैंने यहाँ पे स्प्रिंकल गोल्डन वाले यूज़ कर दिए, हालांकि जो कस्टमर ने डिज़ाइन भेजी थी उसमें ना काफ़ी सारे स्प्रिंकल ऐड थे, बट मुझे लगा नहीं ऐसे ही ज़्यादा बढ़िया लुक है इसका, तो इसको नहीं बिगाड़ेंगे। तो इसका वेट भी मैं आपको दिखा दूंगी। हाँ, ये पर्सनली मुझे पसंद आया, इन कस्टमर भी लेने आए थे तो उनसे मैंने पूछा कि पसंद आ रहा है कि नहीं, तो उन, उन्होंने बोला कि हाँ। तो देखो chocolate loaded बिल्कुल नज़र आ रहा है ना, भर भर के chocolate ऐड है गाइस इसमें। और इस cake का ना मैं और किसी कस्टमर को देती तो पाँच सौ रुपये लेती, बट मैंने इनसे फोर फिफ्टी लिया है। और आप खुद देख लो इसका वेट ना हाफ के जी बोल के भी कितना चला गया है, ढाई सौ ग्राम एक्स्ट्रा चला गया है। तो चलो ये वीडियो पसंद आया तो जल्दी से जल्दी लाइक शेयर करो, सब्सक्राइब करना तो बनता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहो मस्त रहो, राधे राधे।